करा लूंगा।
भारी भरकम रकम सालियों की जेब में जा रही है। तुम क्या कहते?
ठीक है।
ससुराल में उसकी इज्जत बनी रहे।
रिश्ते के लिए हामी भर दी।
जो लोग काम करते हैं ना, सब उनकी इज्जत करते हैं, और जब सब आपकी इज्जत करेंगे तो
इसका क्या है भाई?
अस्सलाम वालेकुम, Pakistan Drama World में आप सबका welcome है। तिनके के सहारे की एपिसोड थ्री में हम देखेंगे कि वासे की बहन बिल्कुल भी नहीं चाहती कि दुनिया और वासे एक दूसरे के करीब आएँ, क्योंकि उसको लालच है कि कहीं वासे ये घर दुनिया के नाम ना कर दे और इस घर की मेहरानी कहीं दुनिया ना बन जाए। दूसरी तरफ दुनिया अपनी हस्बैंड वासे से तंग आकर अपने माँ बाप के घर आती है उनसे मिलने के लिए, लेकिन वो उनके घर तक पहुँच जाता है, उस पर शदीद शक करता है और उस पर जुल्म भी ढाता है। अपने माँ बाप के घर आई हुई दुनिया भी वहाँ पे भी सुकून का सांस नहीं ले पाती। वासे को लगता है कि शायद उसका चक्कर है। जब वो घर आती है तो वासे उसकी जान नहीं छोड़ता और जब वो अपने माँ बाप के घर होती है तो वहाँ पे भी पहुँच जाता है। इसलिए दुनिया अपने बाप के कंधे पे सर रख कर उसे कहती है कि बाबा वो मुझे कहीं पे भी जीने नहीं देता, मैं उसकी वजह से बहुत तंग हूँ, मैं अगर वहाँ पे चली गई तो मैं ज़िंदा नहीं रहूँगी, लेकिन उसका बाप उसको वापस भेज देगा। दूसरी तरफ दूसरी तरफ हमाद की बीवी भी अब परेशान है क्योंकि उसकी सास उसे ताने देने लग गई है कि मेरा बेटा तो कुछ नहीं कमाता था, अब तुम भी उसके साथ बैठ के मुफ्त की रोटियां तोड़ रही हो। जबकि दूसरी तरफ दुनिया भी अपनी परेशानी की वजह से बेहद बेहाल है। उधर अपने हस्बैंड हमाद को समझाने की कोशिश करती है कि बाहर निकलकर कोई काम करें, क्योंकि जब आप काम करके कुछ पैसे घर कमा कर लेके आएंगे तभी तो इज़्ज़त हमारी यहाँ पे होगी और जो आपकी इज़्ज़त करेगा वो मेरी। अगर आपने अभी तक एपिसोड टू नहीं देखी तो उसकी भी डिटेल आपको कुछ बताती जाती हूँ। दुनिया की शादी हो जाती है वासे से और वो आ जाती है वासे के घर। शादी की पहली रात होती है कि उसकी कुछ सहेलियाँ वासे से अपनी रस्म के पैसे लेना चाह रही होती हैं, जिस पर उसकी बहन कहती है कि दुनिया तुम ही बताओ, तुम अपने मियाँ का नुकसान करना चाहोगी? जिस पर उसकी सालियाँ कहती हैं कि दुनिया तुम हमारा साथ दोगी या अपने शोहर का। दुनिया से गलती से ये मुंह से निकल जाता है कि मैं अपनी सहेलियों का साथ दूंगी। ये बात सुनकर वासे को बेहद गुस्सा आता है। वासे क्या करता है, वो पैसे निकाल कर अपनी सालियों को तो दे देता है, लेकिन सालियों और अपनी बहन के जाने के बाद करता है दुनिया के साथ बेहद बदतमीज़ी। उसकी बहन जब कमरे से बाहर निकल जाती है तो वो दुनिया से कहता है कि तुम्हें शर्म नहीं आती, तुमने सालियों के सामने मेरी बेइज्जती की। वो उसके मुंह पर ज़ोर का थप्पड़ मार देता है। थप्पड़ मारने के बाद वो उसकी बेहद बेइज्जती करता है और कहता है कि तुम्हारी सालियाँ क्या सोचती होंगी कि इसकी तो कोई औकात ही नहीं है, तुमने मुझे दो टके का बना कर रख दिया, तुम जैसी लड़कियों को तो पहली रात ही तलाक देकर अपने माँ बाप के घर भेज देना चाहिए, लेकिन मैं कैसे भेज सकता हूँ, तुम्हारे माँ बाप क्या सोचेंगे कि तुमने किस हरकत की कि तुम्हें तुम्हारे घर भेजना पड़ा। वो दुनिया को बेहद बातें सुनाता है और उसे कहता है कि मेरा तो बस चल रहा है कि मैं तुम्हें अभी तलाक दे के तुम्हें घर भेज दूं।
दुनिया बैठ कर उसकी ये सारी बातें सुनती रहती है और रोती रहती है। वो उसको हैरत से देखती रहती है कि ये वही वासे है जिससे मैं शादी करना चाहती थी। वो कहता है कि तूने मुझे दो टके का नहीं छोड़ा। फिर उससे वो ये भी पूछता है कि तुम्हारा कोई इश्क मशूकी का चक्कर भी है, जिस पर वह दुनिया उसे कहती है कि मेरी ज़िंदगी में ना आपसे पहले कोई था और ना ही कोई आपके बाद आएगा। ये बात सुनकर भी वासे को गुस्सा चढ़ जाता है और उसको कहता है कि तुम जैसी लड़कियां ही होती हैं जो इश्क मशूकी के चक्कर में पड़ती हैं, अगर कोई है तो मुझे अभी अभी बता दो। लेकिन दुनिया उसे साफ साफ बता देती है कि नहीं, ऐसी कोई भी बात नहीं है। दूसरी तरफ कदर की शादी भी हमाद के साथ हो गई है, क्योंकि कदर की शादी हमाद से हुई है और हमाद कोई भी काम नहीं करता। पहली रात ही बारिश की वजह से छत जो है टपक रही होती है, इसीलिए हमाद शादी का सूट पहनकर छत के ऊपर जाकर उसकी बरसाती को ठीक करने की कोशिश करता है। जब वो नीचे आता है तो उसके कपड़े भीग गए होते हैं, तो वो कदर को कहता है कि मेरे तो सारे कपड़े गंदे थे, मुझे था कि मेरी बीवी आकर धो देगी, इसीलिए मेरी माँ ने मेरे भाई के कपड़े मुझे दे दिए हैं। पहली शादी की रात है, मैं गीले कपड़ों में कैसे तुम्हारे सामने आ सकता हूँ। वो अभी उससे बात ही कर रहा होता है कि लाइट चली जाती है। कदर अंधेरे में बैठी परेशान हो जाती है। दूसरी तरफ दुनिया अभी भी परेशान है। वासे को इस बात का एहसास हो जाता है कि उसने पहली रात दुनिया के साथ बेहद गलत किया। वो दुनिया के पास बैठता है और उससे माफ़ी मांगता है और कहता है कि मुझे पता है तुम्हारा इस घर में पहली रात है, लेकिन मैं क्या कर सकता हूँ, मैं गुस्से में आपे से बाहर हो जाता हूँ, गुस्से पे मेरा काबू नहीं रह पाता, मैं तुमसे उस चीज़ के लिए माफ़ी मांगता हूँ। वो उसके लिए जो अंगूठी लेकर आया होता है वो उसके हाथ में डालता है और कहता है कि मैंने सबसे महंगी अंगूठी बनवाई है, और ये भी बताता है कि ये सबसे महंगी और कीमती अंगूठी है। जब मैं जौहरी के पास गया तो उसे कहा कि जितनी मेरी बीवी खूबसूरत है उतनी ही खूबसूरत मुझे अंगूठी भी दे। वो दुनिया से माफ़ी मांगता है और अपने कान भी पकड़ता है, लेकिन दुनिया आगे से कुछ नहीं कहती, बस उसको खामोशी से देखती ही रह जाती है। दूसरी तरफ कदर और हमाद का सीन दिखाया गया है, क्योंकि उनकी शादी की पहली रात है तो लाइट चली जाती है। हमाद बाहर से मोमबत्ती लेके आता है और कदर को कहता है कि मेरे भाई के कमरे में यूपीएस है, मैंने भी अम्मा को कहा था कि मुझे यूपीएस लगवा दे, लेकिन उन्होंने साफ इनकार कर दिया, लेकिन अब मैं क्या कर सकता हूँ क्योंकि मैं कुछ कमाता जो नहीं हूँ। ये बात सुनकर कदर उसे देखने लग जाती है और कहती है कि आपका रियल एस्टेट का बिज़नेस, जिस पर हमाद उसे कहता है कि यार मेरा तो रियल एस्टेट का कोई भी बिज़नेस नहीं है, अब्बा की दुकान है जहाँ से किराया आता है, बस वो किराया ला के मैं अपनी अम्मा को दे देता हूँ और जब वो दुकान खाली होती है तो कोई किराएदार ला कर दे देता हूँ। अगर यही रियल एस्टेट का बिज़नेस है तो हाँ मैं वो बिज़नेस कर रहा हूँ, लेकिन मुझे उस किराए से कोई एक रुपया भी नहीं आता। किराया आता है और अब्बा की पेंशन आती है, वो सीधा चली जाती है माँ की जेब में।
कदर हमाद की ये सारी बातें सुनकर रोने लग जाती है। हमाद उसे कहता है कि तुम्हें क्या हुआ है, तुम रो क्यों रही हो? जिस पर वो उसे कहती है कि मुझे मेरी माँ की याद आ रही है। और हमाद बेहद इस बात पे परेशान होता है, कहता है तुम रोना, मैं नहीं चाहता कि मेरी वजह से तुम्हारी आंखों में एक भी आंसू आए। उसी दौरान कदर को लगती है गर्मी, तो वो कहता है परेशान ना हो, अभी लाइट आ जाएगी। वो अपने तौलिए से कदर को हवा देने लग जाता है। कदर उसको पहले देखती रहती है कि ये कर क्या रहा है, फिर उसके बाद खुद ही उसकी इस हरकत पर हंसने लग जाती है। आज शादी की पहली रात कदर से कुछ भी नहीं छुपाता, वो सारी तफसील उसे बता देता है कि वो कुछ नहीं करता। वो बड़ा कैजुअल सा बिहेवियर कदर के साथ रखता है, जैसे कोई छोटा सा कोई बच्चा हो। अगले सीन में दिखाया गया है कि दुनिया जब शादी की पहली रात से सुबह उठती है तो अपने बाल ब्लो ड्राई कर रही होती है। वो बहुत डरी डरी नज़र आ रही होती है क्योंकि ब्लो ड्राई होता है वासे के हाथ में। वो उसे कहता है कि तुम अपने बाल बिल्कुल ठीक कर लो, कोई मसला नहीं। जबकि दुनिया कहती है कि मैं ठीक खुद ही कर लूँगी। उतनी देर में दरवाज़ा नोक होता है, तो दरवाज़ा जब ओपन होता है तो वो होती है वासे की बहन। वो फ़ौरन ही वासे की बहन के साथ गले लग जाती है और रोने लग जाती है, जिस पर वासे की बहन को शक होने लगता है कि कुछ हुआ है। वो वासे से आंखों के इशारे से पूछती है कि मुझे बताओ क्या हुआ, जिस पर वासे अपनी बहन को बताता है कि मैंने इसको थप्पड़ मारा है। वासे की बहन वासे को देखती रह जाती है और उसे मना करती है। दुनिया साथ ही उसकी बहन से पूछती है कि अम्मा अब्बा आ गए, जिस पर वो कहती है कि तुम अगर अपने माँ बाप के घर के साथ अटैच रहोगी तो तुम हमारे घर में कैसे एडजस्ट होगी। जिस पर दुनिया कहती है कि उन्होंने नाश्ता लेकर आना था, लेकिन उसकी बहन कहती है कि हाँ उन्होंने आना था, लेकिन मुझे इन खाने पीनों की रस्मों से बहुत नफ़रत है। मैंने उनको आने से मना कर दिया कि यार हम क्यों किसी के जेब पर बोझ बने, इसीलिए मैंने यहाँ पे खुद नाश्ता बनवाया है। हमारे घर में खाने की कोई कमी है क्या, चलाओ तुम बैठो और नाश्ता करो। उसी तरफ कदर भी सुबह सुबह उठकर बैठी होती है, लेकिन वो कमरे से बाहर नहीं जाती और इंतज़ार कर रही होती है कि हमाद अभी सोकर उठेगा और हम इकट्ठे बाहर जाएंगे। वो कोशिश करती है कि हमाद सोकर उठ जाए, उसको खामोशी खामोशी से उठाने की कोशिश भी करती है, लेकिन उतनी ही देर में दरवाज़ा बजता है। जब वो दरवाज़ा खोलती है तो सामने खड़ी होती है हमाद की माँ, मतलब कि उसकी सास। उसकी सास कहती है कि ये क्या तौर तरीका हुआ कि बहू दोपहर तक सो रही है, जिस पर वो अपनी अम्मा को कहती है कि मैं तो सुबह से उठी हुई हूँ, हमाद नहीं सो रहे। उसकी अम्मा हमाद को उठाती हैं और कहती हैं कि चलो चाय बनाते हैं। दूसरी तरफ कदर की बहन अपनी सास को कहती है कि कदर के घर नाश्ता लेकर जाना है, उसकी पहली सुबह है, जिस पर उसकी सास उसे साफ इनकार कर देती है कि हम नहीं जाएंगे। जबकि कदर की सास को इंतज़ार है कि कदर के घर से नाश्ता आएगा। वो कदर से पूछती है कि तुम चाय घर की पियोगी या तुम्हारे ससुराल से जो आएगी वो पिएगी।
जिस पर उसका मियाँ कहता है कि चलो घर की पी लेते हैं। कदर कहती है कि ठीक है, मैं घर की चाय पी लूँगी। जिस पर उसकी सास कदर को ही कह देती है कि चलो बाहर चलो, मैं तुम्हें किचन दिखा देती हूँ, किचन में तुम खुद ही चाय बना लो, तीन कप चाय बनाना, मैं भी तुम लोगों के साथ चाय पीऊँगी। कदर सास की ये बात सुनकर परेशान सी हो जाती है, क्योंकि उसकी शादी की पहली सुबह होती है तो उसे पहली सुबह ही चाय बनाने के लिए उसकी सास कह देती है। वो अपनी सास के पीछे पीछे किचन में चली जाती है, जबकि दूसरी तरफ उसकी बहन अपनी सास को मना रही है कि हम कदर के घर नाश्ता लेकर चले जाते हैं। जिस पर उसकी सास कहती है जब तुम्हारी शादी हुई थी तुम्हारे माँ बाप तो हमारे घर नाश्ता लेकर नहीं आए थे, क्यों तुम अपने मियाँ की जेब पर बोझ बनना चाह रही हो, हम नाश्ता लेकर नहीं जाएंगे। कि दुनिया के माँ बाप ने नाश्ते की पूरी तैयारी करके रखी होती है। उसकी माँ कहती है कि अगर नाश्ते की रस्म उन लोगों में नहीं थी तो उन्हें चाहिए था हमें पहले से ही बता देते, ये तो उन्होंने गलत किया, इतना रिस्क ज़ाया हुआ। जिस पर उसके बाप खामोशी से सुनता रहता है। जिस पर उसकी माँ कहती है कि आप खामोशी से सुन रहे हैं, कोई जवाब नहीं दे रहे। उसका बाप कहता है कि मैंने जवाब देना ख़त्म कर दिया है और बेहतर है तुम भी सवाल करना ख़त्म कर दो, क्योंकि बेटी अपने घर की हो गई है। अगर हम उसे उसके घर में बसाना चाहते हैं तो बेहतर यही है कि हम इन बातों को इग्नोर करें। अगर वो खुशी से आती है तो ठीक है, अगर नहीं आती तो कोई मसला नहीं, वो अपने घर में खुश रहे। दूसरी तरफ कदर जब किचन में आती है तो बहुत ही बदसलीके से सारे बर्तन पड़े हुए होते हैं। उसकी सास उसे कहती है कि ऊपर चाय में चीनी और पत्ती डालने के लिए ऊपर रखी है, जाके निकाल लो। जब वो अलमारी से चीनी और पत्ती निकालती है तो वो लिफाफों में मौजूद होती है, जिस पर वो अपनी सास को कहती है कि कोई डब्बे नहीं है, ये ना हो चीनी में चूंटियाँ चली जाएँ और पत्ती में खुशबू ख़त्म हो जाए। ये बात सुनकर उसकी सास इम्प्रेस हो जाती है और कहती है कि तुमने तो मुझे अपनी जवानी याद करवा दी, जब मैं मेरे हाथ में ये सारे काम थे तो मैं सारे काम बहुत सलीके से करती होती थी। जबकि दूसरी तरफ वासे की बहन जब देखती है कि दुनिया और वासे खुश हैं तो वो उसे देखा नहीं जाता। वासे की बहन कहती है कि मैं इन लोगों को खुश नहीं रहने दूंगी। जबकि उसका बहनोई कहता है कि हम तो कहते हैं कि हम हैदराबाद वाली कोठी को सेट करके वहाँ पे चले जाते हैं, क्योंकि आज नहीं तो कल वो इस घर की मालकन बन जाएगी। जिस पर वासे की बहन कहती है कि वासे इस घर की मालकन मुझे समझता है, इसीलिए वो हमें इस घर से नहीं निकालेगा। वासे दुनिया से कहता है कि तुम इतनी उदास क्यों हो या कोई किसी की याद सता रही है। ये बात सुनकर दुनिया वासे को कहती है कि आप हर वक्त ऐसी बातें क्यों करते रहते हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है।